Hello and welcome to the online platform of Easily. मैं हूं कोमल वर्मा, आपकी इकोनॉमिक्स मेंटर। तो भाई आप हमारे रैशनल इकोनॉमिस्ट कैसे हैं, आप जरूर कमेंट करके बताइएगा। तो हम पढ़ रहे हैं जी शिखर बैच में, शिखर तक पहुंचने के लिए किसका शिखर? भाई हमें पहाड़ नहीं चढ़ने, हमें तो क्लास ट्वेल्थ में टॉप करना है। तो उसके लिए यहाँ इजीली में मेरे साथ यानी कोमल के साथ पढ़ाई करनी पड़ेगी। तो भाई मैम दीदी जो भी कहो, हम यहाँ पढ़ क्या रहे हैं भाई? पहला चैप्टर इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है हमने स्टेप बाय स्टेप चार पांच लेक्चर में कर लिया है कंप्लीट, ठीक है, चार लेक्चर टू बी प्रिसाइज। तो आज हम उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे। उसके पहले मैं जरा सा आपका एक मिनट चुरा लेती हूँ ताकि हमारी और आपकी दोस्ती पक्की हो जाए। तो हम आप मिलेंगे कहाँ? अब किसी कैफे पे तो जाके मिलेंगे नहीं, इसीलिए भाई यहाँ जरा ध्यान दे दीजिए। प्ले स्टोर पर जाइए, इजीली ऐप डाउनलोड कीजिए, मोबाइल नंबर डालिए और क्रिएट न्यू अकाउंट। भाई नया नया अकाउंट बनाइए अपना, ठीक है। फेसबुक पे बनाया, इंस्टाग्राम पे बनाया, अब जरा इजीली पर भी बनाइए, ठीक है। भाई फ्यूचर तो संवारना है। फिर वहां पे आपको देना है अपना नाम, पता, एड्रेस, जेंडर, प्लेस। तो प्लेस के लिए लोकेशन रखनी है ऑन, लोकेशन ऑन रखने पे ट्रैक ना हो पाया, नेटवर्क इशू एज ऑलवेज। तो आप जरा यहाँ पे अपनी लोकेशन टाइप कर दीजिएगा, अपना फोन नंबर टाइप करिएगा, दस अंकों का मोबाइल नंबर, ओटीपी आएगा, उसको करना है वेरीफाई। आप पहुंच जाएंगे हमारे कंटेंट के बिल्कुल पहले पेज पे। तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है एक, दो, तीन, जिसमें से आप तीनों ले सकते हैं, कोई दो ले सकते हैं, कोई एक भी ले सकते हैं, आपके ऊपर है। और आप पढ़ सकते हैं हमारे साथ commerce and science, CBSE Uday batch और शिखर बैच है आपके कॉमर्स के बैच। मैम ये CBSE का ऑप्शन क्या है? भाई CBSE में आपको इस बैच में, CBSE बैच में 10-10 मिनट के लेक्चर्स मिलेंगे। उदय और शिखर बैच में आपको हर एक चैप्टर के चार पांच चार पांच लेक्चर्स तोड़ तोड़ के मिलेंगे, यानी आधे घंटे के, एक घंटे के लेक्चर्स मिलेंगे। तो ये हो गया आपके लिए दोनों, ये भी कॉमर्स के लिए उदय शिखर कॉमर्स के बैचेस हैं और प्रारंभ टॉपर्स आपके साइंस के बैचेस हैं, ठीक है जी। जैसे ही आप कोई एक बैच सेलेक्ट करेंगे and then you will come to class twelve, क्योंकि आपने अगर ट्वेल्व के बैच लिए तो ट्वेल्थ में आ जाएंगे। हमारे साथ आप क्या पढ़ेंगे? आप पढ़ेंगे अकाउंट्स भाई जितेंद्र धोरिया साथ के साथ और रोशन सर के साथ। बिजनेस स्टडीज पढ़ेंगे आप राहुल सर और जिशान सर के साथ। इकोनॉमिक्स पढ़ेंगे मेरे साथ यानी कोमल मैम के साथ। आपको इको पढ़ना है और मैथमेटिक्स भी पढ़नी है। चलिए जी आगे चलें। बिल्कुल मैम, भाई जैसे मैंने कहा कि Indian economy on the eve of independence, ये है हमारा चैप्टर वन। इसको हमने सारे जो हैं इसके थ्योरेटिकल एस्पेक्ट्स कवर कर लिए हैं। भाई मैम एग्जाम में आते हैं क्वेश्चन आंसर एमसीक्यू, वो पढ़ाइए जरा, तो भाई वो पढ़ लेते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन क्या है, When was the first census data collected in British India? तो भाई ब्रिटिशर्स जब भारत में थे, ठीक है, 16,000 से लेके 1947 तक वो भारत में थे, तो पहली बार सेंसस यानी जनगणना कब हुई थी? ठीक है, ऑफिशियल सेंसस का मतलब है official count of the people living in the country. हम सिर्फ उनकी काउंट नहीं, उनका और भी चीजें देखते हैं कि किस एज में है, उनके, अ, सेक्स रेशियो क्या है, ठीक है, लिटरेसी क्या है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या है, ये सारी चीजें भी सेंसस में जो है आ, देखी जाती है, ठीक है। Life expectancy, sex ratio, age, ये सारी चीजें भी। तो सेंसस क्या है, जब हम लोग काउंट करते हैं, बच्चे से बूढ़े, औरत, जवान, सब काउंट करते हैं, ठीक है। तो कब हुआ था पहला सेंसस ब्रिटिश इंडिया में? ब्रिटिश इंडिया में पहला सेंसस हुआ था 1881 में। कब हुआ था भाई? 1881 में। चलो आ गई बात। कई बार सवाल थोड़ा पेचीदा करते हैं कि भाई बताओ इंडिपेंडेंट इंडिया में कब हुआ था? तो इंडिपेंडेंट 1947 में और पहला सेंसस 1950, ठीक है। तो ये होगी हमारी बात यहाँ पे कि इंडिपेंडेंट इंडिया में 1950 और ब्रिटिश इंडिया में 1881। First census of independent India आप वहीं यहाँ पे लिख दीजिए भाई, ये 1950 में हुआ था। और अभी करंट जो सेंसस है वो हमारा सिक्सटींथ सेंसस होगा। कौन सा होगा? Sixteenth census. कब होगा हमारा सिक्सटींथ सेंसस? होने की बात थी 2021 में, लेकिन because of the Covid, because of the pandemic, अब ये अक्टूबर 2023 से स्टार्ट होने की बात है, संभावना है। अक्टूबर तक तो ये पोस्टपोन है, अक्टूबर 2023 के बाद होने की संभावना है। तो 2023-24 में ये अब होगा, होना इसको 2021 में चाहिए था, ठीक है जी। चलें आगे, चलो जी। तो 1950-51 में हमारा इंडिपेंडेंट इंडिया का सेंसस और 81, 1881 में ब्रिटिश इंडिया का। अब दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि भाई मसलिन क्या है? भाई मसलिन एक कॉटन की बहुत ही अच्छी क्वालिटी की प्रजाति है, ठीक है। क्या है ये? टाइप ऑफ कॉटन है, ठीक है, जिसका ओरिजिन कहाँ हुआ है? बंगाल में, यानी कि जो तब का बंगाल यानी ईस्ट बंगाल बांग्लादेश दोनों को ज्वाइन करके जो बंगाल था वो, और जो ढाका के आसपास जो आजकल बांग्लादेश की जो कैपिटल बना बैठा है ढाका, वहां पे ये मसलिन कपड़ा, मलमल का कपड़ा, ठीक है, वो हमें मिलता है। मलमल, मलमल शाही, मलमल खास, और बॉलीवुड में आपने मलमल के शब्द से गाने भी सुने होंगे, ठीक है। तो भैया आप अपने पापा मम्मी से पूछिएगा, उन्होंने सुने होंगे।
ढाकाई मसलिन, इसको जब हम प्रोनाउंस करते हैं इट्स ढाकाई, बट ऐसे हम क्या कह सकते हैं, ढाकाई muslin had gained worldwide fame as exquisite, exquisite type of cotton textile। ठीक है भाई, ढाकाई मसलिन वर्ल्ड फेमस है, फाइनेस्ट क्वालिटी का कॉटन है, मलमल है, ठीक है, मलमल का कपड़ा जिसको फॉरेन ट्रैवलर्स बहुत पसंद करते थे, ब्रिटिशर्स बहुत पसंद करते थे। इसे मलमल शाही, मलमल खास बोलते थे क्योंकि भाई हाई प्रोफाइल लोग ही उसे अफोर्ड करते थे, राजा महाराजा पहनते थे, ठीक है, और बहुत ही रॉयल्टी वाले लोग जन जो रॉयल होते थे वो इसे पहनते थे। तो ये हो गया हमारी मसलिन की कहानी, ठीक है। मसलिन यानी कि कॉटन का एक बहुत ही क्वालिटी में अच्छा कॉटन का कपड़ा। चलो आगे बढ़े। For which industries was India particularly well known during British colonial? तो भाई कौन सी इंडस्ट्रीज हमारी ब्रिटिशर्स के टाइम में अच्छी थी जिनका उन्होंने बेड़ा गर्क करा, ठीक है। बेड़ा गर्क किस इंडस्ट्रीज का करा भाई? हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज। भाई बहुत अच्छे चीजें हम पेंटिंग्स बना रहे थे, पॉटरी बना रहे थे अच्छी सुंदर, उनका उन्होंने बेड़ा गर्क करा दिया, ठीक है। डाउनफॉल ऑफ हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज हो गई उनके ब्रिटिशर्स के आने के कारण। टेक्सटाइल इंडस्ट्री कहाँ पे थी? टेक्सटाइल इंडस्ट्री हमारे <clears throat> नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ वेस्ट में भी काफी अच्छी थी, जैसे कि अहमदाबाद ले लो, ठीक है, गुजरात ले लो, वही बात एक ही हो गई। महाराष्ट्र जो कि उस वक्त मुंबई प्रेसिडेंसी, ऐसा बॉम्बे प्रेसिडेंसी की बात कर सकते हैं, मुंबई ले लो, यहाँ पर जो है सूरत वगैरह जगह पे जो हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी। फिर जूट की बात करें तो वेस्ट बंगाल में, बांग्लादेश में, जो अभी मैं अभी के नाम लिख रही हूँ, ठीक है, बांग्लादेश यानी बंगाल, ये सारी जगहों पे बहुत अच्छी हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी, कॉटन और जूट। तो इसका भी हो गया downfall during Britishers time. Metal and precious stones, भाई मेटल्स, गोल्ड का काम, मेटल का काम हमारी कंट्री में हमेशा से ही मीनाकारी, ठीक है, मीने के ऊपर काम, चूड़ियों पे मीना लगता है, गहनों में लगता है, ठीक है, जड़ाऊ हो सेट्स बनते हैं। तो भाई मैं लड़की हूँ तो बता पाती हूँ। तो ये भाई मेटल और प्रीशियस स्टोन्स का भी काम काफी अच्छा इंडिया में अभी भी है, तब भी था, उसमें भी जो है मंदी देखने को मिली थी ड्यूरिंग ब्रिटिशर्स टाइम। तो कौन कौन सी ऐसी इंडस्ट्री थी जिसको हिट मिला, badly hit? Handicraft industry, textile industry, metal and precious stones की इंडस्ट्री। चले, तो ये हो गया हमारा question, which industries was India particularly well known. Well known तो ये तीन थी थी, लेकिन इन वेल नोन को खराब करने का पूरा श्रेय, you are absolutely correct, Britishers को जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है, अच्छा भाई लिखते जाना साथ, नोट्स बिल्कुल रेडी होने चाहिए। फर्स्ट फोर क्लास जैसे जैसे पीपीटी में थी वैसी वैसी अपने कॉपी में उतार लो और फिर ये क्वेश्चन आंसर, और फिर कहना कोमल मैम मार्क्स तो हमें पूरे मिले हैं, ठीक है। Why Britishers came to India, दूर से नजर लगा दी हमारी कंट्री को, है ना, नजर भी नहीं उतारी किसी ने। चलो, the sole purpose of the British colonial rule in India was, क्यों आए वो? To reduce the country to being a raw material supplier. India को रॉ मटेरियल सप्लायर बना दिया और अपने ही गुड्स का मार्केट, फिनिश प्रोडक्ट ब्रिटिश बनाएँगे और हम उनके फिनिश प्रोडक्ट खरीदेंगे, और for Great Britain's own rapidly expanding modern industrialisation. ठीक है, और क्या था उनका पर्पस कि इंडिया को ब्रिटिश ब्रिटेन के लिए मार्केट बना दो। ठीक है, तो सबसे ज्यादा क्या चाहते थे वो कि इंडिया में हर चीज अवेलेबल है, चीप लेबर अवेलेबल है, चीजें, अ, जो है वो चीपली अवेलेबल है, तो इंडिया से ले जाइए इंग्लैंड और बनाइए अपना फिनिश प्रोडक्ट और अपने इंडस्ट्रियलाइजेशन को। आए थे ट्रेड करने के नाम से कि हम भाई ट्रेड करेंगे, इंडिया को भी फायदा होगा, हमें भी फायदा होगा, हमें तो कोई फायदा नहीं हुआ, लूट कर ले गए। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। What was the two fold motive? थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी ये, ठीक है। अब मैम आप हर किसी को तो इंपॉर्टेंट बोल नहीं रहे हो, बिल्कुल, तो सोच समझ के बोल रही हूँ। What was the two fold motive behind the systematic deindustrialisation brought into effect by the British? मतलब बड़ा ही एक होता है ना कि प्लान तरीके से षड्यंत्र रचाकर हमारे कंट्री में डी इंडस्ट्रियलाइजेशन ब्रिटिशर्स ने किया, और उनके मोटिव क्या था, उनके उसके पीछे का रीजन क्या था? पहला, make India a supplier of raw material. ठीक है भाई, जो भी उनको रॉ मटेरियल चाहिए फिनिश प्रोडक्ट्स बनाने के लिए, वो सप्लाई कौन करेगा? इंडिया। इंडिया को उन्होंने एक एग्रीकल्चरल नेशन थी, फूड क्रॉप्स उगा रही थी, कमर्शलाइज कर दिया एग्रीकल्चर ताकि उनको अपने रॉ मटेरियल इंडिगो मिल सके, इसीलिए इंडिया को सप्लायर ऑफ रॉ मटेरियल बना दिया। Make India a market of finish goods for किसके products? Britain products, Britain products. तो ब्रिटेन प्रोडक्ट्स के लिए इंडिया को मार्केट ऑफ फिनिश गुड्स बना दिया। ठीक है, तो ये हो गए टू फोल्ड उनके मोटिव्स, रीजंस क्यों उन्होंने इंडिया में डी इंडस्ट्रियलाइजेशन को बढ़ावा दिया, रोका नहीं, कुछ किया नहीं। टेक्सटाइल इंडस्ट्री जाती है तो जाए, हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री डाउनफॉल होता है तो होए, कोई ध्यान नहीं दिया गया। चलिए next question, give India's demographic profile. Demographic का मतलब होता है रिलेटेड टू पॉपुलेशन। पॉपुलेशन से रिलेटेड जब भी स्टडीज होती है उसको डेमोग्राफिक स्टडीज या डेमोग्राफिक प्रोफाइल बोला जाता है। ठीक है, ब्रिटिश पीरियड में तो भाई सबसे पहला सेंसस जो है वो कलेक्ट हुआ है 1981 में, ये अभी भी मैंने बताया था।
1921 से पहले first stage of demographic transition था, यानी कि बर्थ रेट हाई थी, डेथ रेट स्लो था। ठीक है, 1921 में के पहले हमारे पास first stage of demographic transition, जिसमें birth rate high, death rate कम, यानी पॉपुलेशन धीरे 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 बढ़ रही है, नहीं बढ़ रही, लोग मर रहे, पैदा हो रहे लेकिन मर रहे हैं, इसलिए बढ़ नहीं रही। चलिए, second stage of demographic transition कब है? 1921 के बाद से। इसको हम बोलते हैं पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। क्या बोलते हैं? पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। तो इसका क्या मतलब है? Birth rate high, death rate, ओहो हो, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, थोड़ा सा हमसे गड़बड़ हो गया है, जरा सही कर लें। डेथ रेट को यहाँ पे बनाना है हाई, ठीक है, क्या बनाना है? हाई बनाना है या वेरी हाई बनाना है, ठीक है। डेथ रेट क्या हो जाएगा? हाई हो जाएगा, तभी तो पॉपुलेशन कम होगी। बर्थ हो रहा है लेकिन मर रहे हैं, तो डेथ रेट हाई है, यहाँ पे बर्थ रेट जो है, डेथ रेट जो है कम, ठीक है। तो यहाँ पे डेथ रेट जो है वो हाई है और बर्थ रेट भी हाई है। मैम थोड़ा ठीक से लिख दीजिए, कंफ्यूज मत कीजिए, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। मैं इसको रब करके अच्छे से लिख देती हूँ। चलिए, तो first stage of demographic transition की क्या कहानी है कि बर्थ रेट हाई होंगे, डेथ रेट भी हाई होंगे। बर्थ रेट और डेथ रेट दोनों हाई होंगे, ठीक है, बर्थ रेट और डेथ रेट दोनों हाई होंगे, लेकिन पॉपुलेशन एक्सप्लोजन होगा जो बर्थ रेट हाई और डेथ रेट लो हो जाएँगे, ताकि पॉपुलेशन टिक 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 बहुत बढ़े, ठीक है। The overall literacy level was less than 16%, यानी 100 में से सिर्फ 16 लोग ही पढ़े लिखे मिलने की संभावना यानी प्रोबेबिलिटी है। फीमेल लिटरेसी जो है वो उससे भी कम, सिर्फ और सिर्फ 7%, 100 में से सिर्फ 7% फीमेल्स की पढ़े लिखे मिलने की संभावना है। हायर स्टडीज की तो बात ही छोड़ो, हाथ में लेके किताब पढ़ ली तो बहुत बड़ी बात, ठीक है। वाटर और एयरबोर्न डिजीजेस रैम्पेंट यानी चारों तरफ फैल रही थी। मॉर्टेलिटी रेट यानी कि बच्चा अपना fifth happy birthday to you H B D celebrate नहीं कर पाएगा, उसके पहले भगवान को प्यारा हो जाएगा, उसकी प्रोबेबिलिटी ना हो तो हर थाउजेंड में से 218 बच्चे अपना पांचवा जन्मदिन यानी 5 इयर्स ऑफ एज कंप्लीट करने से पहले भगवान जी के पास चले जाएँ, उसको कहते हैं mortality rate. Infant mortality rate यानी होता है 1 ईयर कंप्लीट करने से पहले, यानी अपना पहला हैप्पी बर्थडे सेलिब्रेट करने से पहले अगर उनकी डेथ हो जाए तो वो होती है इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट, वो था 33 पर थाउजेंड, यानी 1000 बच्चे पैदा हुए हैं उसमें से 33 अपना पहला जन्मदिन सेलिब्रेट करने से पहले मर सकते हैं, प्रोबेबिलिटी। और संभावना है कि अगर मोर्टेलिटी रेट की, इन्फेंट मोर्टेलिटी मोर्टेलिटी में फर्क क्या है? मोर्टेलिटी 5 साल के बच्चों की होती है, इन्फेंट मोर्टेलिटी 1 साल के बच्चे की होती है, ठीक है। तो 5 इयर्स कंप्लीट करते करते तक 218 भगवान को प्यारे हो जाएंगे। तो ये क्या दिखाती है? पुअर हेल्थ कंडीशन, कि माँ और बच्चे के लिए आपके पास <clears throat> सुविधाएं उपलब्ध नहीं है। Life expectancy was also very low, 32 years. मतलब बंदा आज की एज में भाई फैमिली प्लान करता है 32 में, शादी करता है 32 में, पढ़ाई पूरी करता है 32 में, लोग पीएचडी करने का सोचते हैं 32 में। लाइफ एक्सपेक्टेंसी इंडिया में तब 32 इयर्स थी, यानी एवरेज जो एक ह्यूमन बीइंग जिएगा कितना जिएगा, 32 इयर्स, ठीक है। <clears throat> प्रेजेंट में ये 69 और 69 से भी ज़्यादा हो रही हैं, लेकिन तब ये 32 इयर्स थी। तो ये हो गया हमारा डेमोग्राफिक प्रोफाइल, यानी पॉपुलेशन के बारे में थोड़ी सी नॉलेज हुआ समझ। तो यहां से बहुत सारे एमसीक्यू निकल के बाहर आएंगे, एमसीक्यू, ठीक है। हर एक पॉइंट एक एमसीक्यू और एक शॉर्ट आंसर है, तो इसको तो कॉपी में लिख के रट लो, रट लो, रट लो, ठीक है। ये नंबर्स इंपॉर्टेंट है, सारे नंबर्स इंपॉर्टेंट नहीं होते, ये वाले सारे इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। समझ में आया जी? आगे चलते हैं, ठीक है। What objectives did the British want to achieve through their infrastructure development policies? ठीक है, इस एक और अलग तरीका ट्विस्ट कि ब्रिटिशर्स के लिए इंडिया ने, अ, इंडिया के लिए ब्रिटिशर्स ने क्या अच्छा किया है। दोनों एक ही आंसर है ना, सरप्राइजिंग है ना। What objectives did British want to achieve through their infrastructure development? अब उन्होंने कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की है इंडिया में, वही उनके पॉजिटिव कॉन्ट्रीब्यूशंस भी हम मान लेते हैं। भाई construction of roads, all weather roads नहीं बनाई, लेकिन क्यों बनाई कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड्स? ताकि उनका रॉ मटेरियल, रॉ मटेरियल जो है वो विलेज से सिटी में पहुंच जाए, ठीक है, और सिटी में पहुंचे या फिर nearest, nearest port, water port पे, जहां से पानी के थ्रू सुएज कैनल होते हुए उन हमारा रॉ मटेरियल उनके देश पहुंच जाए। इस वजह से उन्हें कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड करना पड़ा, जो हम एक पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन भी, सो कॉल्ड पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन भी मान लेते हैं, ठीक है। इंट्रोडक्शन ऑफ रेलवेज, रेलवे क्यों लेकर आए वो? अपने मतलब के लिए, अपने मतलब के लिए अपनी आर्मी, ठीक है, अपनी आर्मी को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए, अपनी आर्मी को मोबिलाइज करने के लिए, ठीक है, रॉ मटेरियल को लेस कॉस्ट में, लेस कॉस्ट में वाटर पोर्ट्स तक पहुँचाने के लिए उन्होंने रेलवेज लेकर आए थे, ठीक है। तो रेलवे कोई इंडिया के लिए नहीं था, अपनी आर्मी को इधर उधर करने के लिए था, ठीक है। फिर डेवलपमेंट ऑफ पोर्ट्स किया, सीधी सी बात है पोर्ट्स, वाटरवेज तो होता है ना वो चीपेस्ट सोर्स होता है, वाटरवेज जो होते हैं वो चीपेस्ट होते हैं फॉर ट्रांसपोर्टेशन। तो भाई वाटरवेज पोर्ट्स डेवलप किए, क्यों डेवलप किए? ताकि सस्ते में उनका जो मटेरियल है, जो उनका रॉ मटेरियल है वो एक जगह से दूसरी जगह पहुँच जाए, ठीक है। आई बात समझ में? और इंडिया, हाँ, इंट्रोडक्शन ऑफ रेलवेज की चलो हमने बात कर ली। आर्मी के लिए डेवलपमेंट ऑफ पोर्ट्स उन्होंने क्यों किया? अगेन कि उनके रॉ मटेरियल्स जो हैं, रॉ मटेरियल्स, रॉ मटेरियल्स उनके इंपोर्ट्स, इनविजिबल इंपोर्ट्स, इनविजिबल इंपोर्ट्स जो हैं वो आराम से हो जाए, कंट्री इंग्लैंड में सस्ते में पहुँच जाए, ठीक है। Electric telegraph and postal services वो भी हमारे लिए नहीं थी, वो भी उन्हीं के लिए थी। वो चाहते थे यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन, अपनी हुकूमत, एडमिनिस्ट्रेशन के लिए उन्होंने किया, ठीक है, अपनी हुकूमत के लिए उन्होंने किया और लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए और एडमिनिस्ट्रेशन चलाने के लिए इलेक्ट्रिक टेलीग्राफ और पोस्टल सर्विसेज वो इंडिया में उन्होंने डेवलप किए। तो ये सारे रीजंस हैं, चाहे आप इसको पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन की तरह लीजिए या ब्रिटिशर्स की सोची समझी चाल behind developing water ports, ports, electric telegraph, railway and roads, ठीक है। ऑल वेदर रोड्स नहीं बनाई उन्होंने जानबूझकर। चले आगे चले। What led to the drain of India's wealth during colonial period? भाई इंडिया के पास वेल्थ तो बहुत सारा था, ठीक है, wealth in terms of their culture, in one in terms of their asset, लेकिन ये ड्रेन कैसे हो गया? बिकॉज उन्होंने इंडिया को कमर्शियल बना दिया, एग्रीकल्चरल नेशन थी, फूड क्रॉप्स में सेल्फ सफिशिएंट थी, उसको कमर्शियलाइज कर दिया, ठीक है, इनको रिड्यूस कर दिया इंडिया को, reduced India to a raw material supplier country, raw material supplier country, ठीक है। जो भी एक्सपोर्ट सरप्लस आया, एक्सपोर्ट सरप्लस यानी ट्रेड करके जो कमाई आई, जो एक्सपोर्ट सरप्लस आया, वो कोई गोल्ड का या सिल्वर का नहीं था, ठीक है, वो कोई गोल्ड सिल्वर से, से नहीं आया। एक्सपोर्ट सरप्लस हम कहते थे वो कहाँ यूज होता था, गोल्ड सिल्वर खरीदने में यूज नहीं होता था, वो कहाँ यूज होता था, एक्सपेंडिचर, आर्मी एक्सपेंडिचर, ठीक है, आर्मी में स्पेंड किया जाता था ब्रिटिश आर्मी के पीछे, ऑफिस सेटअप करने के पीछे, ठीक है, और ब्रिटेन के इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए, ब्रिटेन में जो इंडस्ट्रियलाइजेशन चल रहा था उसमें खर्च किया जाता था, इंडस्ट्रियलाइजेशन चल रहा था, इंडस्ट्रियलाइजेशन चल रहा था उसमें कहाँ ब्रिटिश आर्मी के खर्चे में आपने एक्सपोर्ट सरप्लस निकाल दिया, इंडिया की कमाई, ऑफिस सेटअप कर रहे हो इंडिया में अलग-अलग जगह, वहां आपने ये पैसे यूज कर लिए, ब्रिटेन के इंडस्ट्रियलाइजेशन में ये हो गया। तो जो भी इंडिया के एसेट थे, पैसे थे, इनकम थी, वो ब्रिटेन अपने मतलब के लिए यूज कर रही थी, इसीलिए इंडिया का जो वेल्थ है वो ड्रेन हो गया, ठीक है। चलिए आगे चलें। <clears throat> Who took attempts to calculate national income? किसने ये अटेम्प्ट लिया? V K R V Rao. इन्होंने सबसे पहले जो है, काफी लोगों ने कोशिश की, दादा भाई नारोजी ने भी की, कुछ ब्रिटिश के, अ, इकोनॉमिस्ट लोगों ने भी की, लेकिन जो सबसे अच्छा जिसने, अ, एक, अ, नेशनल एस्टिमेट दिया वो वी के आर वी राव का था। और ये एस्टिमेट था क्या? जीडीपी ग्रोथ जो उन्होंने बोला, जीडीपी ग्रोथ जो उन्होंने बोला वो बताया लेस देन 2%, ठीक है, लेस देन 2%, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एमसीक्यू के लिए। और पर कैपिटा इनकम का जो उन्होंने ग्रोथ बताया वो 0.5%, ठीक है। तो ये एस्टिमेट्स उन्होंने बताया था कि भाई हमारा जीडीपी जो है वो लेस देन 2% से बढ़ता है और हमारा पर कैपिटा इनकम 0.5% से बढ़ता है, which is very low, which is very low. चलिए ये बात भी हो गई। आगे highlight the salient features of India's pre independent occupational structure. Occupational structure का क्या मतलब होता है भाई? कितने लोग एग्रीकल्चर में हैं, कितने लोग इंडस्ट्री में हैं और कितने लोग सर्विस सेक्टर में। ये पता करते हैं हम किससे? Occupational structure से। किससे पता करते हैं? Occupational structure से, ठीक है। तो भाई कैसा था distribution of working person across different sectors, वो होता है हमारा Occupational structure, यानी एग्रीकल्चर में कितने, इंडस्ट्री में कितने और सर्विस सेक्टर में कितने।
तो एग्रीकल्चर में थे भाई 70 से 75 परसेंट। एग्रीकल्चर में कितने थे? 70 से 75 परसेंट। मैन्युफैक्चरिंग में थे 10 परसेंट और सर्विस सेक्टर में थे 10 से 15 परसेंट लोग, ठीक है। तो ये हो गया हमारा मोटा मोटी एक Occupational Structure कि भाई जितनी भी इंडिया की पॉपुलेशन है उसमें से एग्रीकल्चर में 70 से 75 परसेंट लोग, 10 परसेंट लोग मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में और सर्विस सेक्टर में 10 से 15 परसेंट लोग, ठीक है भाई। अच्छा 15 से 20 है, उसको ठीक कर लो जरा सा, ये 15 से 20, ठीक है भाई। एनसीईआरटी से नो छेड़छाड़, ठीक है, पंगा नहीं लेने का एनसीईआरटी से, जो बोल दिया आग बंद करके मान लिया। अगर गलत लगता है एनसीईआरटी वाले को मेल लिख दो, भाई साहब ये डेटा तुम्हारी बुक में गलत है। अब वो एक दो साल में उसको चेंज करेंगे तो कर लेंगे, लेकिन एग्जाम है तो एनसीईआरटी लिख के आनी, ठीक है। तो 10% और 15 से 20% जो है वो शेयर था किसका, सर्विस सेक्टर का। रीजनल वेरिएशन मतलब इंडिया में क्या है, नॉर्थ है, साउथ है, ईस्ट है, वेस्ट है, सेंट्रल इंडिया है, वहाँ पाँचों दिशाओं में आपको अलग-अलग चीजें मिलेगी कि कहीं कोई एग्रीकल्चर को छोड़ के इंडस्ट्री में जा रहा है, कोई इंडस्ट्री को छोड़ के सर्विस सेक्टर में जा रहा है। तो वैसे ही इस रीजनल वेरिएशन हमको देखने को मिली मद्रास प्रेसिडेंसी में। मद्रास जो आज का साउथ है, तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, ये सब मिला के जो है ये चारों स्टेट्स तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर, केरला, कर्नाटका, इनको मिला के क्या बनता है, मद्रास प्रेसिडेंसी बनती है। यहाँ पे हमने देखा कि लोग जो हैं, अच्छा बॉम्बे और बंगाल, ठीक है, Bombay and Bengal witness a decline in dependence on workforce of agriculture. तो मद्रास प्रेसिडेंसी, बॉम्बे और बंगाल, कौन कौन से, मद्रास, बॉम्बे और बंगाल। यहाँ हमने क्या देखा कि लोग एग्रीकल्चर को छोड़ छोड़ के किसमें जा रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर में जा रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर में जा रहे हैं, ठीक है। और क्या देखा हमने, वर्कफोर्स जो है वो इंक्रीज हो रही है मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर में। और उड़ीसा, राजस्थान, पंजाब का कौन से स्टेट में भाई, उड़ीसा, अभी उड़ीसा हो गया, तब उड़ीसा था, पंजाब और कौन सा एक हमारा राजस्थान, ठीक है। ये हमने देखा कि यहाँ पे एग्रीकल्चर इंक्रीज हो रहा है compare to service and manufacturing, ठीक है। तो यहाँ पे एग्रीकल्चर में लोग बढ़ रहे हैं, वहाँ पे मद्रास, बॉम्बे, बंगाल में एग्रीकल्चर में लोग कम हो रहे हैं, मद्रा मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर में इंक्रीज हो रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गई हमारी डेमोग्राफिक, सॉरी Occupational Structure की बात। तो सबसे पहले परसेंटेज बता दिया, 70 से 75 एग्रीकल्चर में, 10% सब आपका मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में, 15 से 20% सर्विस सेक्टर में।
मद्रास प्रेसिडेंसी, बंगाल और एक स्टेट और कौन सा है हमारा? बॉम्बे, ठीक है। आज का बॉम्बे मतलब महाराष्ट्र का ही बहुत सारा हिस्सा। एग्रीकल्चर में लोग कम हो रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस में बढ़ रहे हैं। वैसे ही उड़ीसा, पंजाब, राजस्थान में एग्रीकल्चर में बढ़ रहे हैं और सर्विस और मैन्युफैक्चरिंग में लोग कम हो रहे हैं। तो ये हो गई हमारी आज की बातें। भाई इतने ये 10 क्वेश्चंस हमने किए, बहुत ही इंपॉर्टेंट। और इसके साथ चार हमारे छोटे-छोटे लेक्चर्स हैं 25 मिनट्स के, वो चार लेक्चर्स और ये क्वेश्चंस ऑल द बेस्ट बहुत होंगे आपके रिवीजन के लिए, प्रिपरेशन के लिए फॉर Indian Economy Chapter 1। तो भाई आपको ये लेक्चर मिलेंगे हमारे ऐप में। मैम और क्या है भाई, यूट्यूब पे भी ये डेली बेसिस पे जा रहे हैं, आप यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, है ना जी। और हमारा टेलीग्राम चैनल है आपके डाउट पूछने के लिए, भाई टेलीग्राम पे डाउट पूछ लीजिए। नाम क्या है चैनल का? नाम है इजीली कॉमर्स, नाम है इजीली कॉमर्स, नाम तो सुना ही है, और है इजीली साइंस, ठीक है। Science easily and commerce easily, क्या टाइप करना है आपको? साइंस इजीली और Commerce Eazily आप टाइप करेंगे तो आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। थैंक यू सो मच, फिर मिलेंगे हम अपने अगले लेक्चर में। Till then learn with smile.